What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। ये जो लेक्चर है हमारा काफी इंपॉर्टेंट रहता है, करंट अफेयर का सेक्शन हम लोग यहाँ पर कवर करते हैं जो आप लोगों को हर एक एग्जाम में फायदा पहुंचाता है, चाहे आप लोग upsc, E P F O या फिर स्टेट स्टेट पीएससी जो होती है, एसएससी, बैंकिंग। एक बच्चे ने पूछा कि सर ये जो आप लोग डिस्कस करते हैं ये क्या upsc के लिए ही है? देखिए मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूं, फोकस upsc पे इसलिए देता हूं क्योंकि वहां पर चीजें डिटेल में डिस्कस की जाती है, और अगर आप लोग यहां पर चीजों को एक बार डिटेल में समझ लेंगे तो फिर किसी भी एग्जाम के लिए आप लोगों को ये फायदा पहुंचाएगा, चाहे एसएससी हो, बैंकिंग हो, चाहे स्टेट पीसीएस हो, तो उसमें कहीं पर भी आप लोगों को प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। इसलिए upsc को सारे एग्जाम्स का पिताश्री बोलते हैं, क्योंकि upsc की अगर एक बार प्रिपरेशन कर ली तो सारे कॉन्सेप्ट एक तरीके से आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे। तो इसलिए upsc पे ज्यादा फोकस करता हूं, तो आप लोगों का ये तो आराम से क्लियर हो ही जाएगा फिर वहां पर तो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होती है, ठीक है, तो इस बारे में ध्यान रखिएगा। सबसे पहले आप लोगों के सामने यहां पर एक इंपॉर्टेंट डे डिटेल में समझते हैं इसके बारे में। थीम काफी इंपॉर्टेंट है इस डे की, तो अच्छे से आइए जानते हैं इसके बारे में। और खासकर कोई भी ऐसा डे जो वुमेन से रिलेटेड हो जाता है तो आप लोगों के लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो यहां पर बात की जा रही है international day of of U N peace keeper. U N peace keeper यानी कि यूनाइटेड नेशन के जो जवान होते हैं जो पीस कीपिंग ऑपरेशन में काम करते हैं। पीस कीपिंग ऑपरेशन यानी कि जहां पर भी शांति बनाए रखने के लिए यूएन की फोर्स भेजी जाती है, तो वहां पर काफी लार्ज स्केल पर यूएन के पीस कीपर काम करते हैं। हमारी कंट्री बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूटर है यहाँ पर in the in the sense of, जैसे कि हमारी कंट्री के बहुत सारे लोग यहाँ पर एक तरह से पीस कीपर का काम करते हैं। तो इसी के चलते यहाँ पर इसको याद किया जाता है कि जो भी यहाँ पर आज की डेट में मिलिट्री, पुलिस, जो सिविलियन पर्सन है या यूएन पीस कीपर ऑपरेशन में आज के डेट में जो काम कर रहे हैं, उनको याद किया जाता है एक तरीके से कि किस तरीके से प्रोफेशनल तरीके से, डेडिकेशन के तरीके से, करेज के तरीके से वो आज के डेट में काम कर रहे हैं, और खास कर कई सारे लोग ही इसमें जान भी चली जाती है। तो इसलिए यहां पर इसको याद किया जाता है ताकि उनको एनकरेज किया जा सके। अब की बार की जो थीम है वो थोड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई। यहां पर बात की जा रही है वुमेन इन पीस कीपिंग, यानी कि जो पीस कीपिंग ऑपरेशन होते हैं उसमें वुमेन एक की टू पीस, यानी कि एक तरीके से की है यहां पर पीस, यानी कि चाबी है पीस के लिए। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहां पर ऐसी थीम है जो डायरेक्ट भी आप लोगों से पूछी जा सकती है। बोल देंगे कि international day of U N peace keeper जो है वो उनतीस मई को सेलिब्रेट किया जाता है। अब की बार की ट्वेंटी ट्वेंटी की थीम क्या है उसकी, तो ये आप लोगों से डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा। दो तीन थीम दे देंगे आप लोगों को अलग अलग, उनको मिक्स कर कर तो आप लोगों को उसमें पहचानना होगा। तो वो जो वुमेन पीस कीपर है यहाँ पर इसेंशियल काफी लार्ज स्केल पर जो सस्टेनेबल पीस में हेल्प करती है, तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। वुमेन पीस जो वुमेन पीस कीपर है आज के में वो फ्रंट लाइन पर काम कर रही है, ऐसा नहीं है कि एक तरीके से बैक एंड सपोर्ट दे रही है, वो फ्रंट लाइन पर भी यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। जब भी कोई मिशन ऑपरेशन यहाँ पर आज के में चलाए जाते हैं, इवन डिफिकल्ट जो डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेज होते हैं वहां पर भी ये काम करती हैं। तो इसलिए यहाँ पर ये डे आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, तो इसके बारे में आइडिया रखिएगा।
आगे बढ़ते हैं, आप लोगों के सामने यहाँ पर क्विज है, अच्छे से इसको अटेम्प्ट कीजिए। इसके बाद में मैं आप लोगों को आंसर बताऊंगा। बिना ऑप्शन के एक बार आंसर देना सीख लिया तो एग्जाम में कभी भी आप लोग मार नहीं खाओगे, क्योंकि वहां पर ऑप्शन रहेंगे उसमें से आप लोग को चूज करना है। तो बिना ऑप्शन के इसको अच्छे से आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। सबसे पहले बात की जा रही है यहाँ पर आचार्य जगदीश चंद्र बोस, यह है इंडियन बोटनिक गार्डन, तो इसको पहले किस नाम से पुकारा जाता था ये आप लोगों को बताना है। बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया किस पर्टिकुलर मंत्रालय के अंडर में आता है ये आप लोगों को बताना है। आज की डेट में इंडिया और चाइना के बीच में काफी झड़प चल रही है, तो एक तो आप लोगों को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल देखने को मिलेगी लद्दाख वाले रीजन में, कितने किलोमीटर की है लगभग। एक उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश वाले रीजन में कितना किलोमीटर लंबा बॉर्डर है यहाँ पर इंडिया और चाइना के बीच में, और यहाँ पर सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में कितना लंबा बॉर्डर है, तो ये आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों से इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो मैंने कल ही डिस्कस किया था डिटेल में, अभी आंसर बताऊंगा। आप लोग बताइए कि सबसे ज्यादा बॉर्डर किसके साथ में टच करता है, किलोमीटर भी नहीं तो इतना तो कम से कम बताइए सबसे ज्यादा बॉर्डर कौन सा सेक्शन है जो सबसे लंबा है, लद्दाख वाला, उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश वाला या सिक्किम अरुणाचल प्रदेश वाला। ठीक है, यह है क्वेश्चन। इंडियन एयरफोर्स के द्वारा अभी यहां पर लाइट कम्बैक्ट एयरक्राफ्ट जो एल सी तेजा यहां पर अभी इसके चलते जो यहां पर अभी इसका एक नया स्क्वाड्रन यानी कि बहुत सारा जो भी यहां पर इकट्ठा कर कर एक होने थे जहां पर इकट्ठे रहते हैं बहुत सारे जो हवाई जहाज रहते हैं, तो ये एक तरीके से एक स्क्वाड्रन बनाया गया है जिसको नंबर अठारह फ्लाइंग बुलेट के नाम से बुलाया जा रहा है। तो कहां पर इसको एस्टेब्लिश किया गया है ये आप लोग को बताना है। जो एलसी तेज जो एलसीए तेजा है यहाँ पर, ये आप लोगों को बताना है किसके द्वारा डेवलप किया गया है, इंडिजिनियसली डेवलप यहाँ पर ये एक हमारी कंट्री में खुद के द्वारा डेवलप किया गया ये व्हीकल है, तो इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात की जा रही है बलबीर सिंह सीनियर, तो हमारी कंट्री की एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे जो कि ओलंपिक में धूम मचाई गई इनके द्वारा, तीन टाइम गोल्ड मेडल ओलंपिक के ओलंपिक में इनके द्वारा जीता गया। तो कब कब जीता गया, नाइनटीन फोर्टी एट, नाइनटीन फिफ्टी टू और नाइनटीन फिफ्टी सिक्स। तो कहां कहां पर हुए ये ओलंपिक, ये आप लोगों को बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा। बलबीर सिंह जो सीनियर थे यहां पर, ये फर्स्ट स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी थे जिनको एक अवार्ड दिया गया। इससे पहले ये अवार्ड यहां पर स्पोर्ट पर्सनैलिटी को नहीं दिया गया था। तो ये अवार्ड कौन सा है, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में इनको ये अवार्ड दिया गया। सीनियर इनके सामने इसलिए लगाते थे क्योंकि एक और प्लेयर थे यहां पर बलबीर सिंह के नाम से, तो यहां पर रीजन ये है कि ताकि इनको आइडेंटिफाई किया जा सके हाँ दोनों पर्सन जो है वो डिफरेंट है। ठीक है, तो यह है इसके बारे में इंफॉर्मेशन। आंसर बताऊंगा, मैच कर कर नीचे कमेंट बॉक्स में स्कोर जरूर लिखिएगा। सबसे पहले यहां पर बात करते हैं Acharya Jagdish Chandra Bose Indian botanic garden के बारे में। पहले इसको यहां पर इंडियन बोटनिक गार्डन के नाम से और इसी के साथ में कोलकाता बोटनिक गार्डन के नाम से जाना जाता था। अगर बात करें यहां पर बोटनिक जो यहां पर बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, ये ministry of environment and forest and climate change के अंडर में आता है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। नेक्स्ट यहां पर चाइना के साथ में कहां कहां पर बॉर्डर टच करता है, लद्दाख वाले रीजन में सबसे बड़ा बॉर्डर टच करता है। ये है यहां पर ये पंद्रह सौ सत्तानवे किलोमीटर। ठीक है, तो याद रखिएगा। दूसरे नंबर पर जो है यहां पर उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में पांच सौ पैंतालीस किलोमीटर, जो कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में। तीसरे नंबर पर है यहां पर यह है तेरह सौ छियालीस किलोमीटर, ये कहां पर है, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन में। ठीक है, इसको यहां पर मैकमोहन के नाम से भी जाना जाता है। आगे चलते हैं, यहां पर ये जो नया अभी यहां पर एक जो स्क्वाड्रन यहां पर बनाया गया पर्टिकुलर, जिसको नंबर अठारह फ्लाई ब्लूट्स के नाम से बना जाता है, तो ये कोयम्बटूर तमिलनाडु में देखने को मिला। लाइट कम्बैक्ट एयरक्राफ्ट तेजस से रिलेटेड है। ठीक है, तेजस।
नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बारे में। एच ए एल के द्वारा यहां पर इसको बनाया गया है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एच ए एल आप लोग बोलते हैं। तो इंडिजिनियसली डेवलप है, यहां पर हमारी कंट्री के द्वारा डेवलप किया गया है। बलबीर सिंह सीनियर के द्वारा तीन बार यहां पर गोल्ड मेडल जीता गया। पहली बार ये प्ले, पहली बार ये प्लेयर थे, पहली बाल <laughs> बाल नहीं बार, पहली बार ये प्लेयर थे नाइनटीन फोर्टी एट में, तो लंदन यू के में हुआ। नेक्स्ट यहाँ पर हेलसिंकी आप लोगों को देखने को मिला नाइनटीन फिफ्टी टू में, यहाँ पर ये वाइस कैप्टन थे जो कि फिनलैंड के अंदर में। तीसरा मेलबर्न यानी कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर यहाँ पर नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में यहाँ पर ये कैप्टन थे। तो पहले प्लेयर थे, फिर वाइस कैप्टन और फिर हो गए कैप्टन, तो इसलिए यहाँ पर इसके बारे में आइडिया रखेगा। और हमारी कंट्री की पहली पर्सनैलिटी थे ये जिनको पद्म श्री अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर बन जाता है, तो इसलिए बोला था मैंने थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद जरूर रखिएगा। नेक्स्ट जो आर्टिकल मैं आप लोगों के सामने यहाँ पर डिस्कस करने जा रहा हूं ये है एक पर्टिकुलर अफ्रीकन कंट्री के बारे में। हालांकि कई सारी कंट्री के नाम आएंगे तो आप लोग एक बार देख लीजिए कहां पर लोकेटेड है ताकि अंडरस्टैंड कर सकें। अपनी प्यारी कंट्री यहां पर हो गई तो मेनली फोकस आप लोगों को रहेगा यहां पर अल्जीरिया, बाकी और भी आसपास वाली कंट्री चढ़ वगैरह ये सारी भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो आइए न्यूज के बारे में नजर डालते हैं। यहाँ पर जो बेसिकली बोला गया अभी first time in a decade, यानी कि लगभग दस सालों में एक बार यहाँ पर अभी एक फिल्म बेसिकली जो बनाई गई है यह सहारन चीता के ऊपर। जो यहाँ पर चीता होते हैं, जो सहारन बेसिकली जो अफ्रीकन जो रीजन कॉन्टिनेंट है, जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर जो रीजन है उसकी बात की जा रही है। यहाँ पर एक है होगार माउंटेन, तो आप लोगों से पूछा जा सकता है ये नेशनल पार्क कहां पर है, तो यह है अल्जीरिया के अंदर। जो मैंने अभी आप लोगों को बताया एग्जैक्ट लोकेशन, तो ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर ये हो गया अल्जीरिया, ठीक है। आसपास कंट्री जैसे आप लोग यहाँ पर देखते हैं तो ऊपर जाएंगे तो ये एक तरीके से लैंडलॉक कंट्री नहीं है, मेडिटेरेनियन वाला एरिया आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये जो इसके बारे में यहाँ पर जो बात बताई गई है सारन जो चीता है यहाँ पर, तो यहाँ पर इनके अलग अलग नाम भी आप लोगों को बताए गए हैं। कई बार क्या होता है आप लोगों से साइंटिफिक नेम भी पूछ ले आते हैं, तो हल्का सा नाम याद रखिएगा। हालांकि थोड़े से क्रिटिकल होते हैं याद करने में, पर लेकिन एक बार आप लोग इनको लिखोगे, एक बार याद करोगे तो फिर आप लोगों को ये याद रख जाएंगे। खासकर जब ऑप्शन आएंगे आप लोगों के सामने तो आप लोग कम से कम उसको चूज कर पाओगे। तो जो नाम इनका यहां पर पुकारा गया है इसको बोला गया यहां पर एसेसिनेक्स जुबिटस हैरिक, ठीक है। तो ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसके नाम ये एक साइंटिफिक नेम है, याद रखना इसके बारे में। इसका भी यहां पर यही नाम बोला गया यहां पर, यह है एसेसिनेक्स, ये है जुबिटस हैकी, ठीक है। अगर यहां पर इसके बारे में बात करें तो बेसिकली ये सहारा का जो साहेल रीजन है अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर, वहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पर जो आई you C N की लिस्ट है उसमें इसको क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में यहाँ पर डाला गया है। फ्लोरा एंड फ्यूना दो शब्द आप लोगों ने सुने होंगे। फ्लोरा का मतलब होता है इसे पेड़ पेड़ पौधे पत्ती ये सब चीजें हो गई। फ्यूना का मतलब होता है जीव जंतु, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर की जा रही है। टोटल जो पॉपुलेशन है इसकी सस्पेक्ट यानी कि एक तरीके से लगाया जा रहा है एक अनुमान कि यहाँ पर लेस देन दो सौ पचास थी दो हज़ार आठ में। अभी देखो कितना होगा यहाँ पर, अभी यहां पर स्टडी बार बार इसकी की जाती है, अभी फिलहाल यही डेटा अवेलेबल है। सहारा अगर रीजन की बात करें, साहेल वाला रीजन जो मैंने बोला है, तो अल्जीरिया, चड, माली, बेनिन, ये बुर्किना फेसो, नाइजर, तो ये सारा एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर मोटे मोटे तौर पर आप लोगों को बताऊं तो सहारन अफ्रीका ये पर्टिकुलर रीजन ही होता है, यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर रीजन है, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो इस पर्टिकुलर रीजन में यहाँ पर ये देखने को चीजें मिल रही हैं, तो देखते हैं इसके बारे में न्यूज में, तो इसलिए आइडिया आप लोग रखिएगा। आगे बढ़ता हूं।
आप में से कितने ऐसे फैमिली मेंबर हैं जिनके द्वारा हैरी पॉटर मूवी देखी गई है या फिर हैरी पॉटर से रिलेटेड जो किताब है वो पढ़ी गई है? आप लोग बताइए येस या फिर नो। किस किसने देखी है, किस किसने पढ़ी है, नीचे बताइए कमेंट बॉक्स में। यहाँ पर उसी किताब के राइटर के बारे में बात करें जिनका नाम है जे के रोलिंग। आप लोगों ने कई बार इनका नाम भी सुना होगा। अब इनके द्वारा एक नई किताब के दो चैप्टर रिलीज किए गए हैं। देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं, अगर कोई भी किताब लिखती हैं तो एक तरीके से चैप्टर स्टार्ट हुए हैं और ये एक तरीके से न्यूज में आ गई हैं। तो यहाँ पर द यहाँ पर इसका जो नाम रखा गया है इसका नाम है द आइकाबग, ठीक है, आइकाबग। तो यहाँ पर ये इसका नाम है I C K A B O G, ठीक है। तो ये इनकी किताब का नाम है। दो चैप्टर इसके रिसेंटली अभी रिलीज किए गए हैं। ये जो इनके द्वारा रिलीज किए गए हैं ये एक तरीके से ऑफिशियल पब्लिकेशन जो होगा इसका नवंबर दो हज़ार बीस में होगा। बस रिसेंटली अभी यहाँ पर देखो नहीं तो एक तरीके से फीडबैक के लिए आप लोग बोल सकते हैं बेसिकली रिलीज कर दी जाती है चीजें। तो ये द्वारा इनके द्वारा फर्स्ट चिल्ड्रन जो बुक है हैरी पॉटर और इसी के साथ में डेथली हॉल हॉलहाउस, तो ये भी इनके द्वारा पब्लिश की गई थी दो हज़ार सात में। इसी के साथ में जो जे के रोलिंग ओरिजिनल नेम, आप लोग इनको इनको जेनी रोलिंग के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये नाम याद रखिएगा। ब्रिटिश ऑथर हैं, टीवी प्रोड्यूसर हैं, स्क्रीन प्ले राइटर हैं, फिलैंथ्रोपिस्ट हैं। तो ये हैरी पॉटर के नाम से काफी फेमस हुई उनके नाम से, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखिएगा। तो नई किताब है तो क्वेश्चन बन जाता है कई बार कि ये किताब किसके द्वारा पब्लिश की जा रही है, तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। आगे चलता हूं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये हमारी कंट्री में जो मिनिस्टर है union minister road and transport highway Nitin Gadkari ji. तो micro small and medium enterprise भी इन्हीं के पास में है, तो इनके द्वारा इनोग्रेट किया गया अभी यहाँ पर एक जिसका नाम रखा जिसका नाम है यहाँ पर चंबा टनल, ठीक है। तो ये चार धाम जो परियोजना है उसके तहत यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया है। तो जो चार धाम है उसके बारे में आप लोग याद रखिए एक बार, जैसे यमुनोत्री हो गया, फिर गंगोत्री हो गया, केदारनाथ हो गया और यहाँ पर ये हो गया बद्रीनाथ। तो ये सारे जो चार धाम है तो इनके नाम कई बार आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो गंगोत्री, यमुनोत्री, ये है केदारनाथ और बद्रीनाथ। तो इसी के साथ में एक और चीज को कनेक्ट किया जा रहा है पिथौरागढ़, ठीक है। तो ये भी यहां पर इसको भी कनेक्ट करने की बात की जा रही है। तो रोड के थ्रू यहां पर एक कनेक्टिविटी बनाने की बात की जा रही है इसके चलते, तो इसीलिए यहां पर ये न्यूज में है, इसीलिए इसके बारे में यहां पर बात की जा रही है। तो बात क्या की जा रही है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। चार धाम परियोजना जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू इसका चंबा टनल यहां पर अभी रिलीज किया गया है हमारी कंट्री के जो road and transport highway minister हैं नितिन गडकरी जी के द्वारा। तो फाउंडेशन स्टोन इसका जो चार धाम ये है यहां पर महामार्ग विकास परियोजना, बेसिक नाम क्या है इसका, चार धाम महामार्ग विकास परियोजना। तो चार धाम हाईवे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के नाम से भी जानते हैं। ये किसके द्वारा यहां पर स्टार्टिंग में ये बेसिकली स्टार्ट किया गया था, किसने फाउंडेशन स्टोन रखा था इसका, तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा ये सत्ताईस दिसंबर दो हज़ार सोलह में इसको स्टार्ट किया गया था और इसका जो काम है वो आगे बढ़ रहे हैं यहाँ पर, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। दो लेन हाईवे प्रोजेक्ट यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो कि कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है उत्तराखंड में, और टोटल जो परियोजना है यहाँ पर यह है बारह हजार करोड़ रुपए की। तो अच्छे से इन्वेस्टमेंट करने की बात की जा रही है क्योंकि ये ऐसे रीजन होते हैं जहां पर जो एक तरीके से श्रद्धालु जो आते हैं वही उस पर्टिकुलर रीजन की इकोनॉमी समझी जाती है, तो इसलिए इसके चलते काफी ज्यादा न्यूज में रहता है। तो इसके बारे में आप लोगों का आइडिया होना चाहिए, क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन माइंड में आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसके बारे में है ये इंफॉर्मेशन। आइए अब आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में माइग्रेंट वर्कर का इशू कैसे चल रहा है। तो कई बार यहां पर बोला गया कोर्ट जो है वो इस पे शांत बैठा हुआ है, तो कोर्ट ने अपनी चुप्पी इसके ऊपर तोड़ी है और सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर अपने ही आप, जिसको बोलते हैं शिवमोटो, जो शिवमोटो कोज मतलब होता है, शिवमोटो एक तरीके से होता है कि कोई यहां पर आकर किसी भी तरीके से पी I L वगैरह पिटिशन वगैरह दायर नहीं कर रहा है, अपने आप ओन यहां पर ऑन इट्स ओन, यानी कि अपने आप यहां पर ये जो क्राइसिस है उसमें घुसा। कहां से इंफॉर्मेशन ली जाती है, जैसे न्यूज़पेपर हो गया या फिर टीवी चैनल हो गए, तो वहां से उनके थ्रू इंफॉर्मेशन पहुंची और उन्हें अपने आप ही यहां पर इसके बारे में यहां पर इसमें केस में एंट्री की। तो बोला जा रहा है कि जो सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट है कई सारे लैब्स इसमें देखने को मिल रहे हैं। जिस तरीके से यहां पर ये माइग्रेंट क्राइसिस सामने निकल कर आया, नॉर्मली ऐसा हमारी कंट्री में नहीं होना चाहिए था। तो होता क्या है देखिए, बेसिकली नॉर्मली अगर कोई केस आप लोग देखना चाहते हैं तो उसमें पिटिशन दायर करनी पड़ती है, तब जाकर नॉर्मल केस स्टार्ट होता है। शिवमोटो का मतलब है कि कोई भी पिटिशन दायर नहीं करेगा, कोई जो जज है वो अपने आप यहां पर मीडिया रिपोर्ट जो है या फिर जो भी यहां पर इनके न्यूज़पेपर पास में है उससे इंफॉर्मेशन लेकर ये यहां पर अपने हिसाब से यहां पर केस को आगे लेकर चल सकते हैं। तो अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एंट्री की गई है, तो देखते हैं आगे चलकर सिचुएशन कैसे होती है। अभी फिलहाल यहां पर इसके बारे में इतनी ही इंफॉर्मेशन है, आगे कैसे सिचुएशन को टैकल किया जाता है जो भी इंफॉर्मेशन होगी मैं आप लोगों को जरूर प्रोवाइड कराऊंगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोग बोल सकते हैं माइग्रेंट वर्कर से रिलेटेड। यहाँ पर इंडियन ऑब्जर्वेटरी के द्वारा ओपन सोर्स डेटाबेस की बात की जा रही है, जिसमें जी I S, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो इसके थ्रू यहाँ पर बेसिकली जो रियल टाइम इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी माइग्रेंट वर्कर की। तो ये जो बेसिकली रियल टाइम इंफॉर्मेशन है ये आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो फैसिलिटेट करती है रिलीफ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर बेसिकली कहां कहां पर जो रूट पर ये चल रहे हैं, तो क्या क्या यहाँ पर चीजें फैसिलिटेट की जा सकती हैं। तो इसके चलते जो प्लेटफॉर्म है उसके साथ में कोलैबोरेट किया गया Anand based forest ecological survey. इसी के साथ में यहां पर जो मेन नोडल जो सेंटर है उसको बोला जा रहा है C O A S T India, यानी कि collaboration covid action support group. तो बेसिकली अभी यहां पर क्या है कि ये ड्रॉ की गई है इंफॉर्मेशन जो पचपन ऑर्गेनाइजेशन ग्राउंड पर काम कर रही हैं, मोस्टली इन विलेज एरिया में, ताकि जो भी डेटा है उसको अवेलेबल प्रोवाइड कराया जा सके और इसी के चलते चीजों को टैकल किया जा सके। इसी के साथ में जो टाइम है बेसिकली रियल टाइम इंफॉर्मेशन की बात की जा रही है, जिस भी एरिया में यहाँ पर ये फैसिलिटी आप लोगों को देखने को मिलेगी तो उसको आगे फिर यहाँ पर बढ़ाया जाएगा। इंडियन ऑब्जर्वेटरी जो है यहाँ पर सेटअप की गई थी दो हज़ार उन्नीस में, और यहाँ पर जो इसके बारे में बात की जा रही है फॉरेस्ट इकोलॉजिकल सिक्योरिटी, इसके साथ में मिलकर यहाँ पर ये काम किया जाता है। बेसिकली ये है कि कैसे यहाँ पर जो फॉरेस्ट वाला एरिया है उसमें वाटर बॉडीज कंजर्वेशन के एरिया में काम करते हैं। तो इसी के चलते यहाँ पर ये वर्ड भी लिखा गया है ए बर्ड्स आई व्यू और ए सैटेलाइट विजन, यानी कि एक तरीके से जिस तरीके से नहीं कि चिड़िया के द्वारा देखा जा रहा है ऊपर से सब चीजों को, ठीक है, बर्ड्स आइज व्यू, इसी के साथ में सैटेलाइट विजन भी बोला जाता है। तो कहीं ना कहीं एक अब यहां पर जागी है गवर्नमेंट भी और कुछ चीजें आगे चल रही हैं यहाँ पर कि देखते हैं क्या होता है। सुप्रीम कोर्ट भी अब जागा है। चलिए देर आए दुरुस्त आए, सिचुएशन कम से कम अब नॉर्मल होनी चाहिए, ये आप लोग बोल सकते हैं।
आगे चलते हैं, यहाँ पर आप लोगों को पता है कि लाल ग्रह पर हम लोग मंगल मिशन ऑलरेडी अपनी कंट्री का छोड़ चुके हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि एशिया में हमारी कंट्री पहली कंट्री है जो यहाँ पर सक्सेसफुल मार्स के लिए मिशन अपना भेज चुका है। चाइना का जो मिशन है मार्स के लिए वो यहाँ पर आने वाला है, आने वाले टाइम में इनका जो टाइम पीरियड रखा गया यहाँ पर ये दो हज़ार इक्कीस के पहले क्वार्टर में इसको भेजेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका नाम रखा गया थियांगवेन फर्स्ट, तो थियानवेन फर्स्ट इसका नाम यहां पर रखा गया है। तो चाइना जो है वो फर्स्ट मार्स मिशन है इसका थियानवेन फर्स्ट, हालांकि पहले भी सेंड किया गया था पर लेकिन अनसक्सेसफुल रहे यहां पर। तो इसके चलते ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये दो हज़ार इक्कीस में यहां पर भेजा जाएगा। कई सारी चीजें यहां पर होगी, ऑर्बिटर भी होगा, लैंडर भी होगा और रोवर भी होगा। ये क्या होता है, जैसे कि आप लोग देखते हैं जैसे मिशन भेजा जाता है, ऑर्बिटर होता है जो कि चारों ओर चक्कर लगाता है, लैंडर होता है जो जमीन पर जाकर उतरता है, और जो यहां पर बात की जा रही है रोवर की, उसमें से जो भी यहां पर ये जो इस तरीके से ना रोबोट टाइप का जो निकल के चलता है जमीन पर जो घूमता है उसको रोवर बोलते हैं। तो सारी चीजें आप लोगों को इसमें देखने को मिलेगी। तो वाई तो यहां पर वाटर, आइस या फिर जो सोयल है उसका इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, एटमोस्फेयर कैसा है वो सारी बातें यहां पर बताई जाएगी। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। जो यूज किया जाएगा यहां पर यह है लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट जिसमें यूज किया जाना है। इसी के साथ में जो मिशन है चाइना का यहां पर ये थर्ड कंट्री होगी यहां पर। अगर आप लोग देखें यहां पर जो इस तरीके से सक्सेसफुल मिशन की बात की जा रही है मार्स की लैंडिंग के लिए। आप लोगों को एक बात याद रखनी है, हमने जो प्रोजेक्ट भेजा था वो लैंडिंग के लिए नहीं भेजा था, हम लोगों ने वो ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा था हमारा प्रोजेक्ट, ठीक है, वो ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है, लैंडिंग नहीं की है। लैंडिंग अब तक यहां पर यू एस एस आर और इसी के साथ में यूनाइटेड स्टेट ने की है। अब चाइना थर्ड कंट्री हो जाएगा अगर यहां पर ये इसको लैंड करा पाई तो, क्योंकि चाइना ऑलरेडी चांद की जो सतह पर लैंड करा चुके हैं, तो यहां पर ये इसकी इनके पास में अच्छी खासी नॉलेज है। हमारा चंद्रयान जो सेकंड था वो उसमें भी एक सॉफ्ट लैंडिंग की बात की जा रही थी, जो हम लोग सक्सेस नहीं रहे सॉफ्ट लैंडिंग कराने में, तो पचास परसेंट के करीब ही हमारा मिशन वो सक्सेस हो पाया, आधी चीजें वहां पर रह गई। तो यहां पर चाइना को इसमें ऑलरेडी एक तरीके से सक्सेस मिल चुकी है, तो देखते हैं कितने अच्छे से इसको अचीव कर पाते हैं। चाइनीज मिशन जो है एक्सपेक्ट किया जा रहा है यहां पर जिस तरीके से नासा के मिशन के साथ में, नासा का भी मिशन है यहां पर मार्स के लिए, जिसका नाम भी आप लोगों से यहां पर पूछा जा सकता है। इसका जो मिशन है यहां पर नासा का है, इसका परसिवियरेंस, ठीक है। तो ये है बेसिकली यहां पर जो इसके लिए मिशन, तो याद रखिएगा इसके बारे में आप लोग। तो इस तरीके से यहां पर ये ये है यहां पर दो मिशन जिनके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। आगे चलते हैं।